So hello and welcome you back housing consultant. आप सभी के हाई डिमांड पे कि इंडिपेंडेंट हाउस आपके लिए लेकर के आए, तो ये वो इंडिपेंडेंट हाउस जो आपके लिए वैल्यू फॉर मनी क्रिएट करने वाला है। सो, जितना जल्दी हो सके हमें कांटेक्ट करें, इसे बुक करने के लिए हमें कॉल करें एंड कंप्लीट वीडियो टूर आपको कराने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। स्टार्टिंग फ्रॉम सेकंड फ्लोर से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं एंट्रेंस के साथ आपको टाइल्स मिलता है। इसमें आपको टोटल छः रूम मिलते हैं एंड दो हॉल मिलते हैं। अगर ऐसा देखा जाए तो आठ रूम होंगे और वैसे छः रूम प्लस दो हॉल मिलते हैं। डबल फ्लोर का घर है ये आपका एंड सवा तीन Katha बड़े साइज में आपको मिलने वाला है। एंड ऊपर की जो बिल्डिंग आपको बनी हुई दिख रही है, जो आप टाइल्स वगैरह देख रहे हैं, इसके साथ आपको तीन तीन बालकनी मिलती है। तो तीन बालकनी के साथ ये इंडिपेंडेंट हाउस आपका हो सकता है डबल फ्लोर के साथ छः रूम प्लस दो हॉल प्लस दो bathroom प्लस दो किचन के साथ आपको मिल रहा है। आप देख सकते हैं किचन एज इट इज़, नीचे भी एक किचन है। ये सेकंड फ्लोर से मैं दिखा रहा हूँ। अगर आप चाहो तो बिल्कुल सेपरेट किया हुआ है दो दोनों फ्लोर ही। अगर आप चाहो तो नीचे रेंट लगा दो या ऊपर रेंट लगा दो, एज इट इज़ जैसे भी आपको नीचे दिख रहा है वैसे ही ऊपर भी दिखेगा। सो ये एक रूम है जिसके साथ आप देख सकते हो दो दो बालकनी खुलती है। सो ये इंडिपेंडेंट हाउस आपको सवा तीन Katha बड़े साइज लैंड में आपको दिला रहा है। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड जो भी सवाल आपके हैं उसका जवाब मैं दूंगा आपको। इसके लिए कमेंट करिए हमें, जो भी आपके आस्किंग सवाल है। ये सारी जो आपको बाउंड्री दिख रही थी ना, वो इसी के अंदर आती है, इसी घर के अंदर आती है। आप देख सकते हो शेडेड एरिया काफ़ी बड़ा है। तो यहाँ पे आपको क्या मिलने वाला है, दो दो कार पार्किंग मिल जाएगी अपने ही घर के अंदर, प्लस बहुत सारी बाइक पार्किंग आपको मिल जाएगी, प्लस स्टोर रूम आपको मिलेगा, प्लस एक bathroom आपको ड्राइवर के लिए भी मिलने वाला है। आप देख सकते हैं दूसरी बालकनी जो कि फ्रंट में खुलती है। तो सवा तीन Katha Land AreaDevelop में ये घर आपका हो सकता है। मैं एग्जैक्ट लोकेशन भी बताऊंगा, मैं दोनों फ्लोर की वीडियो टूर करवाऊंगा, मैं फ्रंट से पूरा घर को कंप्लीट आपको दिखाने वाला हूँ। बस कि वीडियो के अंदर तक बने रहिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड ये घर आपका हो सकता है, आप देख सकते हो ये आपको मैं तीसरा रूम दिखा रहा हूँ, काफ़ी बड़ी रूम है। जैसे स्ट्रक्चर आप सेकंड फ्लोर है ये हमारा, जैसे स्ट्रक्चर आप सेकंड फ्लोर पे देख रहे हो एज इट इज़ आपको यही फर्स्ट फ्लोर पे भी मिलेगा। तो ये बेनिफिट्स आपका मिल सकता है आपको। एंड तीसरी बालकनी आप देख सकते हो, ये भी फ्रंट में खुलती है, काफ़ी डेवलप सोसाइटी है ऑलरेडी। आप देख सकते हो चारों तरफ घर आपको दिख रहा है। आपको मैं छत से भी दिखाऊंगा, आपको मैं एग्जैक्ट लोकेशन ही बताऊंगा। डेफिनेटली आपको ये लोकेशन पसंद आएगी। एंड देख सकते हैं बॉक्स वगैरह भी बना हुआ है, कवर्ड वगैरह भी बना हुआ है, तो ऑलरेडी सब कुछ किया हुआ, बहुत ही कंप्लीट अच्छी फिनिशिंग के साथ आपको ये घर मिल रहा है। इंडिपेंडेंट हाउस जो काफ़ी डिमांड में था लोगों की कि इंडिपेंडेंट हाउस लेकर के आए। आप देख सकते हैं टाइल्स की फिनिशिंग कितनी खूबसूरत सी की हुई है। रूम की साइजेस काफ़ी स्टैंडर्ड है, एज इट इज़ रूम के में आपको कवर्ड वगैरह भी मिल रहा है, बॉक्स वगैरह भी मिल रहा है। सबसे अच्छी बात है ग्रिल वाले आपको विंडोज़ मिल रहे हैं जो कि बड़ी बड़ी साइज़ के हैं। लाइट काफ़ी अच्छी मिल रही है, बिना लाइट जलाए काफ़ी अच्छी लाइट मिलती है, क्योंकि तीनों चारों साइड से मैं कहूँगा फोर साइड से घर ओपन है, चारों तरफ से आपकी खुद की बाउंड्री है एंड घर आपको बीच में बना हुआ है। तो इस तरह के घर माडा अप्रूव्ड होते हैं और ये माडा अप्रूव्ड है, आप इसमें लोन भी ले सकते हो, तो लोन फैसिलिटीज़ भी आप में इसमें अवेलेबल है। तो ये सारी क्वालिटी आपको मिलेगी। एंड ये मैं आपको बाहर से लुक दिखा रहा हूँ, काफ़ी खूबसूरत सा लुक है। रोड भी अच्छी खासी है, दो गाड़ी आराम से पार हो सकती है।
नाला काफ़ी चौड़ा है तो पानी की ड्रेनेज काफ़ी अच्छी मिलेगी आपको यहाँ पे। एंड घर के साथ आप एंट्रेंस लेते हो तो आप देख सकते हो पार्किंग स्पेस काफ़ी बड़ी है। एंड घर की खूबसूरती भी आप देख सकते हो। यही तीन बालकनी जो मैं आपको वीडियो में दिखा रहा था सेकंड फ्लोर पे, इसी तरह तरह फर्स्ट फ्लोर आता है आपको, ठीक है ना। एंड ये आपकी बालकनी आपको मिल रही है, काफ़ी स्पेशियस बालकनी है। सो आपके जो जवाब होते हैं वो मैं ज़रूर दूंगा, बस आप क्वेश्चन करें हमें कमेंट बॉक्स पे, हमें कॉल पे, हमें व्हाट्सअप ज़्यादा करें। अब व्हाट्सअप पे ज़्यादा फ्रिक्वेंटली हम आपको कांटेक्ट कर सकते हैं। एंड मैं बता रहा हूँ दो एंट्रेंस है, एक आप ये विंडो से एंट्रेंस कर सकते हो डोर से, एंड एक आपका दूसरा डोर है। ये सब इसका आपका स्टोर रूम है, एक bathroom आपको बाहर भी मिलता है। ये क्या है कि अगर कोई गेस्ट आया या फिर बाहर के ड्राइवर वगैरह के लिए कुछ सामान अगर रखना है एज इट इज़, तो यहाँ आप रख सकते हो। एंड आप देख सकते हो मैंने जैसे बताया कि फोर साइड से घर आपका ओपन है, बीच में घर है, तो ऐसा नहीं है कि आपकी बाउंड्री किसी से अटैच है, बिल्कुल सेपरेट घर बना हुआ है, इंडिपेंडेंट हाउस इसको बोलते हैं। इसमें आपको सारी फैसिलिटीज़ मिलती है, इसमें आपको लोन की फैसिलिटीज़ मिल जाएगी, इसमें आपको बाइक पार्किंग की फैसिलिटीज़ मिल जाएगी, इसमें आपको कार पार्किंग की मिल जाएगी, इसमें आपको बालकनी भी मिल जाएगी, तीन तीन वो भी। एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, इसमें तीन आपको वाटर कनेक्शन मिलेगा। एक नगर निगम का वाटर कनेक्शन है ही, चापाकल भी है, बोरिंग भी है, तो तीन वाटर कनेक्शन भी आपको मिल गया। तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको इस घर में मिल जाएगी। एंड मैं आपको पीछे से भी दिखा रहा हूँ, आपकी खुद की बाउंड्री की हुई है एंड साथ में जगह स्पेस छोड़ा हुआ है, तो चारों साइड से आपको स्पेस मैंने दिखा दिया। घर बिल्कुल बीच में सेंटर पॉइंट पे बना है। एंड ये डबल फ्लोर होने से एक और बेनिफिट है, इसके जो स्टेयर्स है वो इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि अगर आप चाहो तो नीचे के फ्लोर में तीन रूम एंड एक हॉल के साथ रह सकते हो, एंड ऊपर का तीन रूम एंड एक हॉल, एक किचन, एक bathroom आप रेंट पे दे दो, एंड एज इट इज़ नीचे आप रह लो, तो रेंट भी अच्छा आ जाएगा। क्योंकि लोकेशन मैं बताऊंगा वीडियो के अंत में, वो भी देख लीजिएगा, बहुत ही प्राइम लोकेशन है। एंड देख सकते हैं रूम के अंदर कवर्ड वगैरह भी बहुत अच्छे से बना हुआ है ऑलरेडी। तो ये फैसिलिटीज़ आपको इस बिल्डिंग के अंदर मिल रही है, अच्छी कवर्ड बनी हुई है ऑलरेडी। तो लोकेशन के हिसाब से रेंट काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है, तो ये बेनिफिट आपको मिल जाएगा। आपके जो मेनली सवाल होते हैं वो लोकेशन, लोकेशन मैं बता दूंगा वीडियो के अंत में। आपका जो सवाल होता है प्राइस, मैं प्राइस भी वीडियो के अंत में बता दूंगा। स्क्वायर फीट मैंने ऑलरेडी बता दिया। ये सवा तीन कट्ठे का बड़ा सा लैंड एरिया में आपको ये टोटल छः रूम प्लस दो हॉल प्लस दो bathroom प्लस दो किचन के साथ प्लस तीन बालकनी के साथ ये घर आपका हो सकता है। बस आपको क्या करना है, हमें कॉल करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। एंड आप देख सकते हो प्लस बॉक्सेस वगैरह भी काफ़ी बने हुए घर में, तो ये भी बेनिफिट्स आपको मिल जाएगा। बॉक्स वगैरह है होने से कि स्पेस काफ़ी मिल जाता है रखने उखने का सामान के लिए भी। एंड ऊपर के फ्लोर में आपको देखा आपने टाइल्स लगा हुआ है, नीचे के फ्लोर में आपको मार्बल्स लगे हुए हैं। एंड पूजा रूम भी दोनों तरफ है, नीचे भी पूजा रूम है, ऊपर भी पूजा रूम है, ठीक है। और नॉर्थ फेसिंग घर है, तो आप ये भी क्लियर हो गया कि आपको घर भी वास्तु के हिसाब से भी कंप्लीट अच्छा मिलने वाला है। तो ये सारी बेनिफिट्स जो होते हैं वो आपको मैंने बता दिया। घर के अंदर है, थोड़े बहुत आपको सेमी फर्निश भी मिल रहा है क्योंकि कवर्ड वगैरह बॉक्स वगैरह ऑलरेडी बना हुआ है, ग्रिल वगैरह लगा हुआ है, फिनिशिंग की हुई है, टंकी वगैरह लगा हुआ है, वाटर कनेक्शन किया हुआ है, बेसिन वगैरह लगा हुआ है, सब कुछ कंप्लीट किया हुआ है। घर दो सेपरेट स्टेयर्स के साथ डिवाइड भी किया हुआ है रेंट के लिए। तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको इस घर के अंदर मिल रही है। मैं आपको छत से लोकेशन भी दिखाऊंगा कि आप किस जगह पे आप हो एग्जैक्ट। यही सेकंड फ्लोर है जो मैं स्टार्टिंग में आपको बता रहा था, जहाँ से ये घर से एंट्रेंस लेते हो, तो वो भी आपको मैंने दिखा दिया। उसमें पूरी टाइल्स वाइल्स की कंप्लीट फिनिशिंग की हुई है। तो ये सारे एडवांटेजेस आपको मिल रहे हैं इस घर के अंदर। सो आपका अब जो सवाल आता है वो है लोन के ऊपर। तो इस घर के ऊपर आपको लोन डेफिनेटली मिल जाएगा। ऑलरेडी इस घर के ऊपर लोन चल रहा है, वो एलआईसी से है, तो आपको एनओसी लेकर के ही मिलेगा। सो एनओसी लेकर के आप चाहो तो लोन ले सकते हो, या फिर जो लोन इनके पास अभी रेस्ट बचा हुआ है एलआईसी के अंदर, आप चाहो तो लोन एक्सटेंड करके और अपने नाम पे ट्रांसफ़र करवा सकते हो। जो ये दोनों प्रोसेस है वो आपका ईजिली हो जाएगा। इसमें आपको माडा अप्रूव्ड घर मिलता है, तो लोन होने में कोई दिक्कत नहीं। ऑलरेडी एलआईसी से लोन है इसलिए, and paper up to date है, ठीक है। तो ये सारी टैक्स वगैरह भरा हुआ है, होल्डिंग टैक्स वगैरह भरा हुआ है, रसीद कटता है, तो ये सारा भी दिक्कत नहीं आने वाला है। आप अपने एंड से भी पूरा रिसर्च करवा सकते हैं, एंड ऑलरेडी लोन है तो आप वहाँ भी लोन बैंक में जाके भी चेक कर सकते हैं। तो ये लोन भी आपका क्लियर कर देता हूँ मैं, इसमें लोन हो जाएगा। एंड वास्तु के हिसाब से मैंने बता ही दिया, नॉर्थ फेसिंग है तो आपको वो भी दिक्कत नहीं है, लोन का भी दिक्कत नहीं है, फेसिंग का भी दिक्कत नहीं है। घर तो साइज काफ़ी बड़ा है, सवा तीन Katha ज़मीन के अंदर बना हुआ घर है, तो वो भी बड़ा ही आपको मिल गया। साथ में आपको तीन बालकनी इंडिपेंडेंट हाउस मिल गया इसके साथ। एंड प्लस सबसे अच्छी बात है इसमें आपको जो मिल रहा है कार पार्किंग। नॉर्मली पहले के घर में कार पार्किंग नहीं बनता था, इसमें दो दो कार पार्किंग है, प्लस जितनी सारी आप बाइक पार्किंग कर दो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तीन कार पार्किंग भी हो सकती है अगर आप थोड़ा सा चेंजेस करोगे तो घर के अंदर, तो इतनी स्पेस आपको पार्किंग में भी मिलता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो होती है घर के अंदर होनी चाहिए वो है कि किसी के बाउंड्री के साथ आपका घर सटा हुआ ना बना हो, तो ये भी उसमें आपको फैसिलिटी मिलता है। जैसे आपने दिखाया चारों साइड से इनकी खुद की बाउंड्री है एंड घर सेंटर पॉइंट पे है, तो चारों तरफ से आपका विंडो खुला हुआ है, जिसकी वजह से लाइट काफ़ी अच्छी आएगी एंड विवाद भी कभी नहीं आएगा। तो ये सारी क्वालिटी इस घर के अंदर ऑलरेडी है। अब मैं आपको छत से दिखा रहा हूँ, छत में मैं आपको डिटेल में लोकेशन भी बता दूँगा। सो ये आपको सवा तीन Katha ज़मीन में जो घर मिल रहा है वो है एग्जैक्ट लोकेशन इसका आप देख सकते हो, Prabhatm mall के 900 मीटर की दूरी पे है, यानी कि up to one kilometre, under one kilometre आपको ये घर मिलने वाला है Prabhatm mall, यानी कि Dhaiya लोकेशन के Prabhatm mall से काफ़ी फेमस मॉल जो झारखंड का सबसे बड़ा मॉल के नाम से जाना जाता है, वहाँ से ये सिर्फ एक किलोमीटर, अंडर एक किलोमीटर मैं बोलूँगा आपको ये घर मिल सकता है। एंड आप देख सकते हो दो गाड़ी आराम से पास होती है, गाड़ी खड़ी है तब भी दूसरी गाड़ी निकल जाती है। सो ये स्पेस भी आपको मिलता है। वैसे तो आपकी कार पार्किंग अंदर ही हो जाएगी, तो बिल्कुल Prabhatm mall के नियर बाय, बिल्कुल Dhaiya के नियर बाय, काफ़ी डेवलप सोसाइटी के अंदर आपको मिलता है। चंचली कॉलोनी नियर बाय पड़ता है। आप देख सकते हो लोकेशन, आप देख सकते हो आपका खुद का एरिया सारा जगह पे आपको मिल रहा है, आप देख ही सकते हो। एंड काफ़ी डेवलप लोकेशन है, ऑल साइड पे आपको घर वगैरह मिलेगा आपको यहाँ पे बना हुआ। शर्मा जी का, दुबे जी का, काफ़ी सारे लोग यहाँ पे बसे हुए हैं ऑलरेडी। सो ये सारी बेनिफिट्स आपको मिल रही है, तो ये घर के अंदर आपको डेफिनेटली लेना चाहिए। एंड इसकी जो प्राइजेस होने वाली है वो है अंडर सेवेंटी लाख, यानी कि आपको सिक्सटी एट लाख रुपीज़ में 6 बेडरूम का इंडिपेंडेंट हाउस आपको आज मिल सकता है, वो भी लोन फैसिलिटीज़ के साथ। तो जितना जल्दी हो सके हमें कॉल करें, कॉन्टैक्ट करें। Thank you.